मैं doctor Anand Pradikshit, retired from assistant commissioner, that is equivalent to IAS rank, आपके समक्ष कुछ अनुभव शेयर करने के लिए हूँ। इस चैनल पर मैं ऑफिसर्स लाइफ के बारे में, उनकी खट्टी मीठी यादों के बारे में और कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें जो आपके परीक्षा और इंटरव्यू में भी काम की होंगी उनके बारे में बताऊंगा। ये ऑफिसर्स लाइफ का चैनल हो गया है। ऑफिसर्स क्लास का चैनल एक नया चैनल है, officers class for civil services. Search में ना मिले तो लिंक मुझसे पूछ लीजिए, व्हाट्सएप पर नंबर दिया हुआ है ये साइड में, और उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्रिप्शन, ज़्यादा से ज़्यादा फ्री मैटर मिलेगा। जिन्होंने सब्सक्राइब किया है सभी चैनल्स को उनको thanks, जिन्होंने नहीं किया उनसे कहना है कि कर लीजिए, कब करेंगे। <laughs> आनंद लाइफ चैनल आपके जीवन का प्रबंधन करने के लिए, एक बार को देखिए तो वीडियोस उसके कितने काम के हैं आपके। अब आप कहें कि आप हमारे ही वीडियो देखते रहें, हाँ बिल्कुल हमारे ही वीडियो अगर देखते रहें तब भी क्लियर हो जाएगा, और तमाम सारे और वीडियोस देखते रहेंगे तो कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि हर जगह धंधेबाजी है, ठगी है, झूठ बोला जा रहा है, फर्जी बातें की जा रही। नो डाउट बहुत से चैनल बहुत अच्छे हैं, ऐसा नहीं है कि सभी ऐसे हैं, लेकिन जो व्यक्ति झूठ बोलता हो, आपको पढ़ने से मना करता हो, notes बनाने से मना करता हो, आपको ये समझता हो कि आपको कुछ नहीं आता जाता, आपका मजाक बनाता हो, आपकी समस्याओं का उपहास करता हो, उस चैनल को कभी मत देखिए। जो फ्रॉड ias के इंटरव्यू प्रकाशित करता हो, जो ias में सेलेक्ट हो चुके कैंडिडेट्स के इंटरव्यू दोबारा करके आपको बेवकूफ़ बनाता हो, अब उसको आप क्या करेंगे ये आप जानें। ऐसे इंटरव्यूज़ की कोई ऑथेंटिसिटी नहीं है, आप लोग अपना समय नष्ट कर रहे हैं। इससे आपकी ना दृष्टि विकसित होगी, ना विजन विकसित होगा, ना इंसाइट विकसित होगी, कुछ भी विकसित नहीं होगा। ये सब फर्जी होते हैं। जो ias में सेलेक्ट हो गए हैं वो आकर अगर इंटरव्यू देते हैं, पहली बात ये कंडक्ट रूल्स का उल्लंघन है, क्लियर कट, ऐसा नहीं कर सकते। लेकिन कर रहे हैं ये बात अलग है, चूंकि ये कॉग्निजेबल ऑफेंस नहीं है, नहीं तो अगर कोई इसकी कंप्लेंट करे तो उनके खिलाफ लोक सेवा आयोग कार्रवाई कर सकता है। और यहाँ तक कि जो लोग सेलेक्ट होने के बाद जो तमाम कोचिंग्स को प्रमोट करते हैं उनका कैंडिडेचर भी निरस्त हो सकता है और उनका सिलेक्शन कैंसिल हो सकता है। ये बात मैं बहुत साफ बता रहा हूँ, लीगल इश्यू है। गवर्नमेंट सर्वेंट कंडक्ट रूल्स में आप किसी व्यापारिक संस्थान के प्रमोटर नहीं बन सकते।
इवन अगर आपका स्वयं का अपना व्यापारिक संस्थान है तो वहाँ पर आप पढ़ा सकते हैं बिना पैसे लिए, लेकिन सरकारी कामकाज में बाधा नहीं पड़नी चाहिए। कभी कभार क्लास ले सकते हैं, लेकिन तमाम व्यापारिक संस्थानों का प्रमोशन करना ये गलत है। वहाँ जाना, जाकर वहाँ छात्रों को मैं तो कहूँगा बरगलाना कि आप ये चार किताबें पढ़िए, ये एनसीईआरटी पढ़िए, ये सब गलत बातें। मेरा ओपन चैलेंज है कि जितने प्रश्न एग्जाम में आए हैं एनसीईआरटी और उन चार किताबों से निकाल लिए जाएं। मैं चुनौती देता हूं। ये बात अलग है कि अगले एडिशन में इस साल के क्वेश्चन उस उन किताबों में शामिल कर दिए जाएंगे, लेकिन उन चार किताबों में पब्लिक पॉलिसी पर कहाँ से मिलेगा, सोशल ज्योग्राफी कहाँ से मिलेगी, कहाँ से मिलेगी? ऐसे ही interpersonal skill, communication, decision making, problem solving इत्यादि कहाँ मिलेगी? अभी pcs का एग्ज़ाम हुआ है, मेरे सारे छात्र कह रहे हैं कि सर कम्युनिकेशन पे इतने बढ़िया क्वेश्चंस थे, चूँकि हम आपके छात्र थे तो हम वो कर पाए। सीसेट की किसी को चिंता नहीं होती हमसे पढ़ने वालों में से। तरह तरह के पेड क्लासेस हैं। अरे कुछ नहीं तो एक्सेल बैच जो है मात्र ग्यारह हज़ार रुपये का, जो कि विद पर्सनैलिटी डेवलपमेंट बैच उन्नीस हज़ार का है, ग्यारह हज़ार का पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, ग्यारह हज़ार का एक्सेल बैच मिला के बाईस हज़ार, वो उन्नीस हज़ार में आपको मिल रहा है। इकतीस अक्टूबर तक की सुविधा है। <clears throat> इसके बाद फ्री पर्सनैलिटी बैच किसी के साथ नहीं मिलेगा। जानकारी तो करिए और क्लास लीजिए, संकोच क्यों करते हैं? इतना सफल अधिकारी और इतना सफल व्यक्ति जो पढ़ा रहा हो तो उसके क्लास में एडमिशन लेने में संकोच किस बात का, मुझे आश्चर्य है। आज मैं जो बात बताने जा रहा हूं उसको ध्यान से सुनिए, काफ़ी आपके काम की है। कॉमन सेंस के लिए, जनरल नॉलेज के लिए, इंटरव्यूज़ के लिए, तमाम बातों के लिए। <clears throat> सरकारी अधिकारियों के लिए, मैं कर्मचारियों की बात नहीं कर रहा हूँ, कर्मचारी यानी क्लर्क और चपरासी, अधिकारी की बात कर रहा हूँ। अधिकारी रहा हूँ, अधिकारियों को ही, होने वाले अधिकारियों को ही पढ़ाता हूँ, तो कर्मचारियों पर जो बातें कोई भी मैं नहीं कर रहा हूँ। सरकारी अधिकारियों को छुट्टी का अधिकार मिला हुआ है, प्रिविलेज मिला हुआ है, प्राथमिकता मिली हुई है या सुविधा मिली हुई है। ये तो प्रश्न हो गया ऑब्जेक्टिव टाइप। <clears throat> ये केवल सुविधा है, ये अधिकार नहीं है, ये प्रिविलेज नहीं है। आप छुट्टी ले नहीं सकते, <clears throat> छुट्टी मांग सकते हैं। You can ask for leave, और वो छुट्टी अस्वीकार की जा सकती है।
ये नहीं कि आपने छुट्टी की एप्लीकेशन दी और खिसक लिए। नॉर्मली होता है ऐसा कि एप्लीकेशन भिजवा देते हैं, लेकिन बड़े काम बड़े ज़िम्मेदारी की, बहुत से काम बड़ी ज़िम्मेदारी के होते हैं। मैं चेक पोस्ट पर था, छुट्टी ले ही नहीं सकता था। चेक पोस्ट पर छुट्टी की एप्लीकेशन जब आप भेजेंगे, मतलब एसेंशियल सर्विसेज में, जैसे कि flying squad, special task force, police की तमाम सारी नौकरियाँ, सेल्स टैक्स की बहुत सारी नौकरियाँ, उनमें जब आप छुट्टी मांगेंगे तो बहुत पहले से मांगनी पड़ती है। और जब ये पत्र आ जाए कि आपके स्थान पर ये अधिकारी कार्य करेंगे तो अपना चार्ज उन अधिकारी को टेम्परेरीली देकर आपको जाना पड़ेगा। हो सकता है आपका सीनियर ही आपका चार्ज ले ले <clears throat> अगर फील्ड वर्क नहीं है तो, और अगर फील्ड वर्क है तो अपने प्रतिस्थानी के आगमन के बिना आप नहीं जा सकते। मान लीजिए नाम लिख दिया गया कि आपका अवकाश स्वीकृत किया जाता है इस शर्त के साथ कि आपके स्थान पर श्री पंकज कुमार को भेजा जाएगा और आप पंकज कुमार के आने पर ही उनको अपना चार्ज सौंपकर अपने अवकाश के लिए प्रस्थान करें। सारी कार्रवाई हिंदी में होती है। तो मुझे इंतज़ार करना पड़ेगा पंकज कुमार जी का कि जब वो आ जाएँगे तब मैं उनको अपना काम सौंप के जाऊंगा, बता के जाऊंगा मैंने कहाँ छोड़ा है, कहाँ से आप शुरू करें। ये नहीं है कि छुट्टी दी चले गए। मास्टर साहब नहीं है कॉलेज के कि लड़के हुल्लड़ मचा रहे हैं, क्लास छूटा हुआ है, मास्टर साहब छुट्टी पे चले गए। रहा हूँ पाँच साल डिग्री कॉलेज में प्रोफेसर। मैंने भरसक तो छुट्टी ली नहीं, लेनी पड़ी किसी मजबूरी में, बस छूट गई, कभी कुछ हुआ, मजबूरी में कभी लेनी पड़ गई, तो क्लास से कंप्रोमाइज़ नहीं किया। तब भी इतने कर्तव्य भावना मेरे अंदर थी, इसीलिए मेरे छात्र तब के पढ़े हुए भी मेरा बहुत सम्मान करते हैं, इसलिए क्योंकि तब मैं डबल क्लास लेता था। प्रिंसिपल से कहता था सर आज मैं एक घंटा और लूँगा, बाद में रुक जाऊँ, कहते थे ठीक है रुक जाओ। लड़के लड़कियों से कह देता था कि एक क्लास तो मैं ये ले रहा हूँ शेड्यूल में जो है प्रोग्राम में, और जो उस दिन मैंने छुट्टी ली थी वो क्लास भी मैं ले रहा हूँ। मुझे पढ़ाने में मज़ा आता था। प्रैक्टिकल पाँच पाँच घंटे करवाता था तो पढ़ाने लगता था, प्रैक्टिकल कराते कराते पढ़ाने लगता था बहुत सारा। केमिस्ट्री का आदमी। अवकाश आपका अधिकार नहीं है। मुझे इसका परिणाम भी भुगतना पड़ा। मैं अपनी केस स्टडी बता रहा हूँ। जब मैंने रिज़ाइन किया तो पहले मैंने छुट्टी ली और छुट्टी की एप्लीकेशन में ही रेजिग्नेशन जोड़ दिया, क्योंकि जब मैं छुट्टी बढ़वाने के लिए गया तो अर्न leave होती है, हम जो है अर्न करते हैं। जब हम नौकरी करते हैं, साल भर नौकरी करते हैं तो तीस दिन अर्न करते हैं, कभी तीस कभी इकतीस दिन अर्न करते हैं।
और जब हमारे खाते में, उस ज़माने में रिवाज था कि जब हमारे खाते में नब्बे दिन जमा हो जाते थे, यानी तीन साल हम नौकरी कर चुकते थे, तब अर्न leave मिलनी शुरू होती थी। तो तीन साल तो बहुत साल हो गए थे, तो अर्न leave तो थी हमारे पास में, 360 दिन हमारी जमा थी। 360 के बाद नहीं होती थी जमा। 360 दिन यानी 12 साल नौकरी करने पर अगर 30-30 दिन हर साल हम जमा करते रहे अर्न leave, तो 360 दिन हमारे खाते में जमा हो गई। अब तेरहवें साल की अर्न leave मुझे नहीं मिलेगी, या तो मैं उसे एनकैश करा लूँ, तीस दिन की वेतन भी मैं ले, तीन सौ साठ दिन का मैं वेतन भी ले सकता था, एनकैशमेंट होता है, आधा एनकैशमेंट ले सकता था, यानी सैलरी ले सकता था। सीधी बात यह है कि बारह महीने में तेरह महीने की सैलरी लेने का प्रावधान है, या बारह महीने की सैलरी लीजिए, एक महीने की छुट्टी लीजिए, लेकिन एक ख़ास पे स्केल तक। जब आप सीनियर हो जाते हैं तो फिर एनकैशमेंट आधा ही मिलता है। ये टेक्निकल इशू है, अभी हम यहाँ डिस्कस नहीं कर रहे हैं। आज नियम भी थोड़े थोड़े बदल चुके हैं, इसलिए तुम्हें वो चीज़ें मैं नहीं बता रहा जो ऑब्सोलीट हो गई हैं। तो एक छुट्टी के साथ दूसरी छुट्टी एनेक्स नहीं कर सकते थे हम। ये जो छुट्टियों की नियमावली है इसको कहते हैं financial handbook volume three. Financial handbook volume three UP में, इसमें छुट्टियों की नियमावली है स्टेट ऑफिसर्स के लिए, जो हम लोग pcs ऑफिसर्स होते हैं उनके लिए। रैंक हमारा भले ही ias रैंक पहुंच जाए, लेकिन हम लोग जहां जन्म लेते हैं जाति तो वही रहती है। <laughs> तो ऐसे ही ये जाति है जो जाति नहीं है। तो मैंने एक छुट्टी ली, उसके बाद मैं अगली छुट्टी ऐड कराने गया तो जो एडिशनल कमिश्नर थे वो कमेंट पास करने लगे, सरकाज्म करने लगे और मजाक बनाने लगे और तमाम सारा ऊटपटांग बातें कहने लगे। मैंने रेजिग्नेशन लेटर टाइप कराया, छोड़ आया, रिज़ाइन कर दिया, क्योंकि मुझे कोचिंग पर भरोसा था कि मैं कर लूँगा और कर भी लिया, ईश्वर कृपा रही। तो मैंने एक छुट्टी में दूसरी छुट्टी एनेक्स कर दी और फिर रेजिग्नेशन उसी में जोड़ दिया। एडिशनल कमिश्नर के तो वारे न्यारे, उन्होंने कहा ठीक है बेटा बताता हूँ तुम्हें। भाई मैंने नियम नहीं समझा ठीक से, हालांकि मैं जानता था, लेकिन आवेश में आके, गुस्से में आके मैंने ये किया। तो उन्होंने मुझे अटका दिया, जिसकी वजह से मैं बरसों अटका रहा। उन्होंने कहा चुनाव चल रहे हैं, कोई छुट्टी स्वीकार नहीं होगी। उस समय कोई चुनाव चल रहे थे लोकसभा विधानसभा टाइप के, हालांकि मेरी ड्यूटी नहीं लगी थी, लेकिन चुनाव में आचार संहिता लागू होती है, छुट्टियां नहीं एक्सेप्ट होती हैं। तो उन्होंने कहा कि छुट्टी एक्सेप्टेबल नहीं है क्योंकि चुनाव चल रहे हैं, आचार संहिता लागू है, छुट्टी रिजेक्ट की जाती है। जब पहली छुट्टी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो गई तो उसमें जो जुड़ी हुई पीछे से दुमछल्ले वाली एप्लीकेशन थी वो भी रिजेक्ट हो गई अर्न leave की, और उसी से जुड़ा हुआ रेजिग्नेशन लेटर उसी में समा गया। उन्होंने उसका नाम ही नहीं लिया रेजिग्नेशन लेटर का। मैंने कहा कि मेरे प्रार्थना पत्र संख्या फलाना यानी दूसरी छुट्टी के साथ मैंने रेजिग्नेशन लेटर भी दिया है कि यदि वो स्वीकार करें तो स्वीकार कर लें और अगर अस्वीकार करें तो रेजिग्नेशन स्वीकार कर लें। अब मैंने अपनी तरफ से नया नियम निकाल दिया, ऐसा कोई नियम नहीं है, आपको रिज़ाइन करना है तो अलग से करिए। यही बात हुई, हाई कोर्ट तक मुकदमा चला और अल्टीमेटली हाई कोर्ट ने मेरी बात मानी कि आपको रिज़ाइन करने का अधिकार है लेकिन छुट्टी का अधिकार नहीं है, तो उन्होंने छुट्टी रिजेक्ट की तो ठीक की। तो पहले आप वापस लौटिए डिपार्टमेंट में, नौकरी पे वापस आइए। देखिए, जिस नौकरी को आप लोग तरस रहे हैं वो नौकरी मुझे पकड़ रही थी, तीन बार पकड़ पकड़ के बुलाया, तीन बार। तीनों किस्से नहीं सुनाऊंगा, एक ही बात बताऊंगा। तो हाई कोर्ट ने मुझे आदेश दिया कि तुरंत आप जो है कार्यालय में उपस्थित होइए, इसके बाद अगर आप चाहें तो रिज़ाइन कर सकते हैं, जिस पर सरकार विचार करेगी और विचार करके अगर स्वीकार करती है तो स्वीकार करेगी, अस्वीकार करती है तो ये उनकी मर्जी है। उसके खिलाफ अगर वो अस्वीकार करती है सरकार तो आपके पास अपील के ऑप्शन खुले हुए हैं। मैंने ज्वाइन किया, फिर रिज़ाइन कर दिया इमीडिएटली, तुरंत। इस बार मैंने छुट्टी की गलती नहीं की, छुट्टी नहीं ली, रिज़ाइन कर दिया। रिज़ाइन कर दिया तो हाई कोर्ट के ऑर्डर में था कि सरकार इस पर विचार करेगी, स्वीकार करे या अस्वीकार करे। उन्होंने बीच में लटका दिया, ना स्वीकार किया ना स्वीकार किया, बोले हम जांच कराएंगे, क्यों रिज़ाइन कर रहे हैं, ये वो है, जांच कराते रहे। ऐसे ऐसे मेरी रिटायरमेंट की एज आ गई, यानी कि पंद्रह साल बीत गए। मैं आराम से कोचिंग चलाता रहा क्योंकि मैंने पहले ही कह दिया था मैं विभाग में आऊँगा नहीं और वेतन भी नहीं लूँगा। मैंने वेतन भी नहीं लिया, मेरी कोई गलती भी नहीं, कोई ये उंगली नहीं उठा सकता कि आपने वेतन लिया और यहाँ कोचिंग चला रहे थे। तो आराम से मैंने शान से अपना जो है कोचिंग चलाई और शान और शौकत से पूरी रहा और उन्हीं लोगों की छाती पे मूंग दली जो सोचते थे कि वो मुझे हैरेस कर लेंगे। ये ईश्वर की कृपा से ही संभव होता है। फिर मैं साठ साल का हो गया तो डिपार्टमेंट की हवा निकल गई, क्योंकि अब तो वो कुछ कर ही नहीं सकते थे। मैं उनकी चंगुल से बाहर हो गया। अब वो क्या करते, रिज़ाइन करके मैं नौकरी ही तो छोड़ना चाहता था। <laughs> हालांकि इस बार टोटल दो बार और ऐसा हुआ कि हाई कोर्ट ने मुझसे फिर कहा कि आप अपना निर्णय एक बार फिर ले लीजिए। एक बार सचिव ने मुझे बुला के कहा कि एक बार फिर से विचार कर लीजिए कि क्या आप सच में रिज़ाइन करना चाहते हैं। देखिए, कार्यपालिका, विधायिका, न्याय विधायिका तो नहीं, लेकिन न्यायपालिका सब ये चाह रहे थे कि मैं नौकरी करूं तो करता रहूं, क्योंकि मेरा रिकॉर्ड बहुत अच्छा था।
तो कोई भी मुझे छोड़ना नहीं चाह रहा था। हाईकोर्ट ने लिखा अपने आदेश में कि जब आप इतना अच्छे ढंग से कार्य करते रहे हैं और आप प्रशंसित अधिकारी रहे हैं तो आप एक बार फिर विचार करिए और तब उसके बाद निर्णय लीजिए। आपका जो निर्णय है वो आवेश में लिया गया प्रतीत होता है। इतनी बढ़िया न्यायपालिका की फाइंडिंग्स कहीं आसानी से नहीं मिलेंगी। जैसे न्यायपालिका मेरे ऊपर हाथ रख के, जैसे कोई वृद्ध पितामह अपने बच्चों के ऊपर हाथ रख के, मुझे न्यायपालिका से सदैव लाभ मिला है, सदैव मुझे संरक्षण मिला है। कार्यपालिका ने तो बहुत दुष्टता की है मेरे साथ, तो मैं न्यायपालिका का तो प्रशंसक हूँ इसीलिए। तो बड़ा ही एल्डरली टाइप का फैसला था मेरा, जिसमें उन्होंने ये बात लिखी थी। लेकिन विभाग ने मुझे फिर भी परेशान किया, परेशान किया नियमों के अंतर्गत ही किया, नियम ना हो तो नहीं कर सकते। नियम यह है कि वो मेरे रेजिग्नेशन लेटर पर विचार करेंगे, कर रहे हैं भाई, विचार कर रहे हैं, कर रहे हैं, कर रहे हैं। जब राष्ट्रपति महामहिम ज्ञानी जैल सिंह जी डाक विधेयक पर विचार करते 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 रिटायर हो गए, चले गए, नहीं किया विचार उन्होंने। ऐसे ही मेरे रेजिग्नेशन लेटर पर उन्होंने विचार नहीं किया, इसमें कोई समय सीमा तो थी नहीं कि वो विचार करेंगे ही और स्वीकार करेंगे, नहीं किया। अच्छा, ये भी नहीं कि उन्होंने कोई उन्होंने कहा ठीक है आप आइए नौकरी करिए, अगर आपको करना है, नहीं करना है तो ठीक आपकी मर्जी। उल्टे मुझसे चार बार पूछते और थे कि आप कार्यालय में अनुपस्थित हैं, आप एबसेंट हैं। <laughs> जब मैं रिज़ाइन कर चुका तब भी मुझे एडिशनल कमिश्नर और कमिश्नर और सचिव ये मानने को तैयार नहीं थे कि इन्होंने डिपार्टमेंट छोड़ दिया। सारे पत्र, कल मैं पुरानी फाइलें ज़रा कायदे से लगा रहा था, सारे पत्र doctor P K Dixit assistant commissioner, doctor P, doctor P, मैं रिज़ाइन कर दिया भले ही, लेकिन हर जगह असिस्टेंट कमिश्नर, असिस्टेंट कमिश्नर हर जगह मौजूद। अब मैं बना रहता विभाग में तो मैं एडिशनल कमिश्नर तक पहुंच जाता, मेंबर ट्रिब्यूनल हो जाता, हाई कोर्ट के जज के समकक्ष हो जाता। तब अगर मैं बाद में यूट्यूब चैनल खोलता तो मैं कहता कि समकक्ष न्यायाधीश उच्च न्यायालय, तब मैं ये भी लिख सकता था अगर मैं उस पद पर पहुंच जाता। <laughs> लेकिन जो हूँ वही तो लिखूंगा, जो नहीं हूँ वो थोड़ी लिखूंगा। तो तुम्हें आज मैं ये ज्ञान दे रहा हूँ कि सरकारी नौकरी में छुट्टियाँ आसानी से नहीं मिलती। अर्न leave होती है, कैजुअल leave होती है, स्पेशल leave होती है, मेडिकल leave होती है, तरह तरह की leave होती है। इनके बारे में जानकारी के लिए लोक प्रशासन की पुस्तक एम लक्ष्मीकांत की पढ़िए, मेरे ख्याल से चैप्टर नाइन है उसमें।
उसके अंदर जो है सेंट्रल गवर्नमेंट के बारे में बताया गया है। स्टेट गवर्नमेंट पर उसमें कम ही मैटर है, सेंट्रल गवर्नमेंट के बारे में बताया गया है। उसमें भी जो लिखा है, छुट्टियाँ तो सबकी लगभग एक जैसी होती हैं। हमारे विभाग में एलटीसी नहीं होती थी, leave travel concession, यानी कि सैर सपाटा करने के लिए छुट्टी मिलती है जो एलटीसी नहीं होती। एलटीसी बैंकों वैंकों में होती है, सरकारी अधिकारियों में नहीं होती है। बैंक सरकारी कर्मचारी नहीं है, बैंक एक कंपनी होती है। अब वो सरकारी कंपनी है तो स्टेट बैंक जैसी होगी, प्राइवेट कंपनी है तो H D F C, I C I C type की होगी। तो आज का ज्ञान यहीं तक। चैनल सब्सक्राइब करिए, ऑफिसर्स क्लासेस। लिंक न मिले, चैनल न मिले तो लिंक मुझसे व्हाट्सएप पे पूछिए। और पेड क्लास कोई भी ज्वाइन करेंगे तो आप तब जानेंगे कि ज्ञान क्या होता है और टीचिंग क्या होती है। जब तक नहीं करेंगे आपकी समझ में नहीं आएगा। हर तरह के क्लास मौजूद हैं, ग्यारह हज़ार से लेके एक लाख अस्सी हज़ार तक के। और ऐसा नहीं है कोई क्लास अगर कम फीस का है तो उसमें कंप्रोमाइज़ किया गया, वो जिस विषय के लिए बना है उस विषय में जितना ज्ञान हो सकता है उतना दिया गया। हर क्लास अलग अलग है। आपके लिए आदर्श बैच फाउंडेशन बैच है, इकतीस हज़ार में मिल जाएगा इकतीस अक्टूबर तक, बिना पर्सनैलिटी बैच के। और अगर इकतीस हज़ार प्लस ग्यारह हज़ार, बयालीस हज़ार, लेकिन आपको सैंतीस हज़ार ही देना है, तो आप अगर थर्टी सेवन थाउजेंड में लेते हैं, जिसको हम ए एफ पी कहते हैं, एडवांस फाउंडेशन प्लस बैच, इसके अंतर्गत आपको एडवांस फाउंडेशन बैच मिलेगा तीन सौ वीडियो करीब करीब, और अस्सी वीडियो का पर्सनैलिटी डेवलपमेंट बैच मिलेगा। सब कुछ पूछने की अनुमति है जिसमें। देर मत करिए, ऐसा ना हो कि करियर के सपने ही देखते रहें और तमाम झूठ और फरेब परोसने वालों के चक्कर में आप आ जाएं और सब पैसे गंवा बैठें। फिर आपके पास मेरे छोटे से छोटे बैच में भी एडमिशन लेने के पैसे न बचें। मुझे आश्चर्य होता है, एक छात्र जो बढ़ चढ़ के कह रहा था एक बार कि सर मुझे आपके सारे बैच लेने हैं, मुझे सारे इकट्ठे लेने हैं, उसने इक्यावन सौ तक का बैच नहीं लिया। इतनी इंक्वायरी की, इतनी जानकारी की, इतनी बातें पूछी, इतनी बातें, क्या फ़ायदा इन बातों का। आपको पहले से फीस पता है तो फिर अनावश्यक पूछताछ से टाइम वेस्ट होता है। अनावश्यक पूछताछ से जब आपको अपनी अफोर्डेबिलिटी पता है कि इक्यावन सौ का बैच भी नहीं ले सकते, तो फिर अनावश्यक पत्राचार करने से कोई लाभ नहीं है, <laughs> व्हाट्सएप करने से कोई लाभ नहीं, क्योंकि मेरा समय बहुत कीमती है, आपका कितना है मुझे नहीं पता। तो इसलिए जो है पहले समझिए कि फेसबुक पर सब बैचेस के डिटेल पड़े हुए हैं, मेरी वेबसाइट शिखर I S dot in पर सारे बैचेस के डिटेल पड़े हुए हैं, व्हाट्सएप करते ही सारे बैचेस के डिटेल आपको मिल जाते हैं, है ना। तो इतना छोटा मोटा इन्वेस्टमेंट है ये इतने बड़े करियर के लिए, ये बातें आपको सोचनी चाहिए। अगर नहीं सोचते हैं तो मैं कुछ कर नहीं सकता इसके लिए। Thank you.